नमस्कार मित्रों, जय हिंद। आज हम सभी को देखना है कि दक्षिण भारत के पर्वत श्रेणियों के बारे में, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो आप सभी जब भी वीडियो देखिए तो इसके साथ क्वेश्चन को भी प्रैक्टिस करते हुए आगे बढ़िएगा। आइए हम सभी देखते हैं कि सबसे पहले कि एक आपको मिलेगा मध्य प्रदेश में अगर बात करें तो एक आपको पर्वत श्रेणी की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिएगा कि महादेव की पहाड़ी, किसकी? कि देखने को मिलेगा क्या कि महादेव की पहाड़ी। इस जो महादेव की पहाड़ी जो है ना, तो ये क्या है, सबसे पहले इसके बारे में जानते हैं कि ये सतपुड़ा जो श्रेणी है, सतपुड़ा जो पर्वत श्रेणी है, उसी का ये अभिन्न अंग है। किसका है? तो विशेष करके ध्यान रखिएगा, अगर हम सभी बात करें तो एक तो सबसे पहले ये किस क्षेत्र में है, तो एमपी के क्षेत्र में है। अब मध्य प्रदेश के जो क्या है कि बैतूल जो जिला है और छिंदवाड़ा जो जिला है, तो वहीं पर क्या है कि स्थित है। तो एक विशेष करके ध्यान रखिएगा किसका है, तो सतपुड़ा की। किसकी? सतपुड़ा जो क्या है कि पर्वत श्रेणी है। ये जो सतपुड़ा जो पर्वत श्रेणी है ना, तो इसी के क्या है कि पार्ट है महादेव की पहाड़ी। दूसरी चीज इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इसी के क्या है कि एक सबसे ऊंची चोटी आपको मिलेगी जिसका नाम है क्या कि धूपगढ़। क्या नाम है? तो यहां पर देखिएगा, यहां पर क्या है कि धूपगढ़। कौन सा? धूपगढ़। ये जो धूपगढ़ है ना, सबसे ऊंची चोटी किसकी है? तो महादेव पहाड़ी की है। तो विशेष करके ध्यान रखिएगा धूपगढ़, किसकी? धूपगढ़। ये धूपगढ़ जो क्या है कि पर्वत जो किसकी है, तो विशेष करके सतपुड़ा की है। किसकी है? तो सतपुड़ा की है। तो ये महादेव की पहाड़ी। दूसरी चीजें क्या है कि इसी में क्या है कि इसी पहाड़ी में आपको देखने को मिलेगा कि एक पंचमढ़ी क्या है, एक पर्यटन स्थल है। पंचमढ़ी कौन सी है? तो पर्यटन स्थल है। आप सभी जानते हैं कि पंचमढ़ी जो वहां पे बहुत सारे पर्यटन, जो बहुत सारे लोग क्या घूमने के लिए जाते हैं महादेव की पहाड़ी में, इन क्षेत्रों में। तो याद रखिएगा कि महादेव की अगर पहाड़ी के बारे में अगर बात करते हैं तो ये एमपी क्षेत्र में है। कहाँ पे है? तो एमपी में। दूसरी चीज, ये सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के अभिन्न अंग है। दूसरी तीसरी चीज आपको देखने को मिलेगा कि ये क्या है कि धूपगढ़ इसकी सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट, अगर हम सभी बात करते हैं कि एक पर्वत श्रेणी की अगर हम सभी बात करें तो यहां पर देखने को मिलेगा कि एक हरिश्चंद्र की पहाड़ी, हरिश्चंद्र की पहाड़ी जो मध्य सॉरी महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है? तो महाराष्ट्र में। देखिएगा इन क्षेत्रों में क्या एक मिलेगा क्या, तो हरिश्चंद्र की पहाड़ी। इसके बारे में विशेष करके ध्यान रखिएगा आज कोई भी अगर पहाड़ी या पठार होता है ना तो सबसे पहले क्या करता है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि जल विभाजक प्लस आपको क्या कि जलवायु विभाजक, कौन सा, तो जलवायु विभाजक। उसके बाद देखने को मिलेगा कि ये क्या कि वनस्पति विभाजक। उसके बाद देखने को मिलेगा कि सांस्कृतिक विभाजक। उसके बाद आपके क्या कि जनसंख्या विभाजक। तो देखो भाई, तो ये सभी क्या है कि विशेष करके ध्यान रखिएगा कि हरिश्चंद्र की जो पहाड़ी है ना, तो ये जो हरिश्चंद्र की जो पहाड़ी है तो ये किधर है, तो मध्य प्रदेशी अरबियन सी के तट के समानांतर, अरबियन सी के लगभग समानांतर है। ये करती क्या है, विशेष करके ध्यान रखिएगा कि गोदावरी जो नदी है और कृष्णा नदी के मध्य ये क्या करती है कि एक बांटती है, जल विभाजक के रूप में काम करती है। किसके किसके, तो गोदावरी और कृष्णा नदी के मध्य में क्या करती है, जल विभाजक के काम करती है, उसे दोनों को बांटने के लिए काम करती है। दोनों के लिए किस लिए काम करती है, तो बांटने के लिए काम करती है। अब इसके बाद देखिएगा कि हम सभी बात करें कि इसके बाद एक आपको मिलेगा बालाघाट की पहाड़ी, कौन सा, तो बालाघाट। तो मध्य प्रदेश आपको क्या है, सॉरी महाराष्ट्र और क्या है कि कर्नाटका के बॉर्डर पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एक आपको विशेष करके कि बालाघाट, यहां पर देखिएगा महाराष्ट्र में ही है, ये कहां पे है, तो बालाघाट। देखो भाई, ये जो क्या है कि बालाघाट की जो पहाड़ी है, ये बड़ा घा, बालाघाट की जो पहाड़ी है ना, ये प्राकृतिक संसाधन के लिए बहुत ही क्या है कि उपयोगी है। और इसके बाद विशेष करके ध्यान रखिएगा जितने भी महाराष्ट्र के जो औद्योगिक नगर, औद्योगिक जो क्षेत्र है, औद्योगिक जो संस्थानें हैं, जो कंपनी है, जो स्थापित है, तो कहाँ पर है, तो बालाघाट के पास ही है। तो इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा, ये कहाँ है, तो महाराष्ट्र में है, इसको विशेष करके ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, अब इसके बाद ये कहाँ है, तो महाराष्ट्र में। इसके बाद हम लोग देखेंगे कि एक आपको विशेष करके बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको क्या मिलेगा, तो नीलगिरी। कौन सी, तो नीलगिरी की पहाड़ी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखना बाबू यहाँ पे, तो नीलगिरी की पहाड़ी यहाँ पर दिया हुआ, विशेष करके ध्यान रखिएगा ये जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र है। और नीलगिरी की अगर हम सभी बात करें किसकी, तो नीलगिरी की, नीलगिरी की क्या पहाड़ी के बारे में अगर हम सभी बात करें, या नीलगिरी हिल दिया होगा, नीलगिरी की पहाड़ी, तो ये बाबू विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ये क्या है कि पश्चिमी घाट, ये पश्चिमी वेस्टर्न घाट है ना, वेस्टर्न घाट और जो ईस्टर्न घाट के क्या है कि ये संगम पर है। तो सबसे पहले अगर ये इंपॉर्टेंट बात की अगर बात करें हम सभी कि अगर नीलगिरी के बारे में हम सभी बात करते हैं, पहला पॉइंट मान लीजिए कि अगर नीलगिरी की पहाड़ी के बारे में अगर हम सभी बात करें, ध्यान रखिएगा, तो पहला पॉइंट ये क्या है कि पहले चीज सुनिए कि ये क्या है कि आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ये कर्नाटका में है। कहां पे है? तो कर्नाटका में, कर्नाटक में। दूसरी चीज इसकी पॉइंट विशेष करके ध्यान रखिएगा कि पश्चिमी एवं क्या है कि ये पूर्वी घाट की संगम बनाती है, पूर्वी घाट के संगम पर स्थित है। कौन सा संगम? एक चीज विशेष करके ध्यान रखिएगा, ये कहाँ नीलगिरी है, तो नीलगिरी कहाँ पे है? तो कर्नाटका। आपको पश्चिमी घाट है और पूर्वी घाट के क्या है कि देखो भाई ये पूर्वी घाट है और ये वाला जो क्या है कि पश्चिमी घाट है, इसी के संगम पर कौन सा स्थित है? तो याद रखिएगा संगम जो है कि दोनों को जहां मिलाती है वो कौन सी मिलाती है? आपको नीलगिरी मिलाती है। कौन सी मिलाती है? तो नीलगिरी मिलाती है। और इस नीलगिरी के सबसे जो ऊंची चोटी है इसका नाम रखना या ध्यान रखना कि डोडा बेटा। कौन सा? तो डोडा बेटा। तो यहाँ पर विशेष करके सबसे ऊंची चोटी क्या? तो डोडा बेटा। और इसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो ये 26 आपको कितना कि 37 मीटर आपकी क्या है कि ऊंचाई है। 26 से कितना, कितना 2600 आपको 37 मीटर क्या है कि ऊंचाई है। दूसरी चीज विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इस डोडा बेटा जो है ना कि सेकंड दक्षिण भारत की जो सेकंड सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, माने दूसरी सबसे ऊंची बिंदु है, और प्रायद्वीपीय भारत की क्या है कि सेकंड सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सेकंड है। इसी के नीलगिरी के ढलानों पर क्या रहती है कि एक टोंडा जनजाति रहती है। कौन सी जन, जनजाति? तो टोंडा। विशेष करके ध्यान रखिएगा टोडा, टोडा आपको क्या कि जनजाति रहती है। इस जनजाति को विशेष करके ध्यान रखिएगा किसके ढलानों पर रहती है, तो यहाँ पर नीलगिरी के आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा नीलगिरी। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात की अगर हम सभी बात करें कि अगर नीलगिरी के बारे में तो ये कर्नाटका क्षेत्र में विशेष करके, दूसरी क्या है कि पश्चिमी एवं पूर्वी घाट की क्या है कि संगम बनाती है, संगम पर संगम है, दोनों जहां मिलती है वहीं पर क्या है कि संगम बनता है। जैसे नदियों के बारे में, संगम के बारे में आप सभी जानते हैं, सबसे ज्यादा पूछता है। और इसके जो हाईएस्ट पॉइंट क्या है तो विशेष करके डोडा बेटा, कौन सा है तो डोडा बेटा। इसमें टोंडा जो जनजाति है ये कहाँ पे रहती है तो इसी के जो है कि आपके क्षेत्र में। अब इंपॉर्टेंट बात कि इन क्षेत्रों में क्या है कि आपको देखने को मिलेगा कि आपके इलायची, गर्म मसाले, ये सभी जो कहाँ पे होते हैं तो इन क्षेत्रों में आपको क्या मिलेगा, नीलगिरी के क्षेत्रों में आपको खेती वहां पे की जाती है। किसकी किसकी, इलायची की खेती, आपको गर्म मसाले की जो है। तो इन सभी चीजों को विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ये कहाँ पे है, तो आपको यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, अगर हम सभी बात करें नीलगिरी के बाद एक आपको देखने को मिलेगा कि यहां पर देखिएगा कि एक अन्नामलाई, देखना भाई कौन सा, तो अन्नामलाई, अन्नामलाई जो पहाड़ी, ये क्या है कि केरल और तमिलनाडु के क्या है, केरल और तमिलनाडु के क्या है कि बॉर्डर पर स्थित है। ये तमिलनाडु के किसके किसके, तो केरल और क्या कि तमिलनाडु के बॉर्डर पर क्या है कि स्थित है। इसी के क्या है कि सबसे ऊंची चोटी आपको देखने को मिलेगा अनाईमुड्डी, कौन सी, अनाईमुड्डी। तो विशेष करके ध्यान रखिएगा, यहीं पर देखिएगा अनाईमुड्डी क्या है, तो अनाईमुड्डी। तो यहां पर विशेष करके ध्यान रखिएगा अनाईमुड्डी, इसकी जो ऊंचाई कितनी है तो छब्बीस सौ आपको कितना कि पंचानवे मीटर है। ये बाबू क्या है कि दक्षिण भारत की क्या है कि सबसे ऊंची चोटी है। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है तो आपको अनाईमुड्डी है। आपको प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी की अगर हम सभी बात करते हैं तो कौन सी, अनाईमुड्डी। वो किसकी है तो अन्नामलाई जो पर्वत श्रेणी है यानी कि पहाड़ी जो है उसी की सबसे ऊंची चोटी है। तो यहां पर देखिए विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अगर हम सभी बात करें कि अनाई अन्नामलाई के बारे में, कि अगर मान लीजिए कि सेकंड हम सभी बात कर रहे हैं अन्नामलाई के बारे में, अगर हम सभी बात करें अन्नामलाई की पहाड़ी के बारे में, तो इसकी सबसे पहले कि ये कहाँ कहाँ है, तो केरल, विशेष करके ध्यान रखिएगा केरल और किसके प्लस आपको क्या कि तमिलनाडु, तमिलनाडु में। और दूसरी इसकी सबसे ऊंची चोटी की अगर हम सभी बात करें तो क्या अनाईमुड्डी, कौन सी? अनाईमुड्डी। इसकी जो ऊंचाई कितने था तो बाबू विशेष करके ध्यान रखिएगा कि 26 से कितना कि आपको पंचानवे आपको क्या कि मीटर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्षेत्रों में क्या क्या होता है तो विशेष करके ध्यान रखिएगा इलायची कौन सा प्लस गर्म मसाला, ये सभी क्षेत्र इसकी आपके अन्नामलाई के जो पहाड़ी के क्षेत्रों में कौन कौन से होता है तो विशेष करके ध्यान रखिएगा इलायची की खेती होती है, गरम मसालों की खेती होती है बड़ी बहुत बड़ी मात्रा में, है कि नहीं। तो ये आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कहाँ पे है तो तमिलनाडु और क्या है कि केरला के जो क्या है कि बॉर्डर पर है, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपको मिलेगा कि एक इलायची की पहाड़ियां, किसकी पहाड़ियां? तो इलायची की पहाड़ियां। देखो भाई जो इलायची की पहाड़ियां की अगर हम सभी बात करें तो ये तमिलनाडु में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु में। इसको विशेष करके ध्यान रखना कि अगर इलायची की अगर पहाड़ी की हम सभी बात करें तो ये सबसे पहले कहाँ है तो तमिलनाडु में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु में। दूसरी चीज इसकी विशेष करके कि, कि भारत के सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है, भारत की सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रेणी कि भारत के जो क्या है सबसे दक्षिण पर्वत श्रेणी है, विशेष करके ध्यान रखिएगा इससे दक्षिण में कोई पर्वत श्रेणी नहीं है। तो ये सबसे दक्षिणी भाग में स्थित है, इसके बारे में भी विशेष करके आपको ध्यान रखिएगा कि इलायची की पहाड़ियां कहाँ पे है तो तमिलनाडु में है। और इसी में क्या है कि भारत के सबसे प्राचीनतम जो जनजाति है उसका निवास स्थान है किधर? तो इलायची के पहाड़ियों में। कहाँ पे है? तो इलायची के आपको क्या पहाड़ियों में। तो विशेष करके ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए कुछ कैसे, कुछ जैसे कि पर्वत चोटियों के बारे में देखना है कि एक देखने को मिलेगा कि आपको जो क्या है कि महाबलेश्वरम, देखिए ये महाबलेश्वर महाबलेश्वर चोटी है। महाबलेश्वर की चोटी की अगर बात करें तो ये कहाँ पे है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। सबसे पहले ये कहाँ पे? महाराष्ट्र में स्थित है। और इससे उद्भव स्थल किसकी है? तो गोदावरी की है। किसकी है? तो ये गोदावरी निकलती है, इसको ध्यान रखिएगा, गोदावरी। तो महाबलेश्वर चोटी जो कहाँ पे है? तो महाबलेश्वर की अगर बात करें तो ये कहाँ पे है? तो महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है? तो महाराष्ट्र में है। दूसरी चीज एक देखने को मिलेगा आपको क्या, ब्रह्मगिरी। कौन सी? तो ब्रह्मगिरी। अब ब्रह्मगिरी से क्या करती है कि ये आपको कृष्णा निकलती है। कौन सी? ब्रह्मगिरी से कृष्णा। ब्रह्मगिरी जो चोटी है ना, इसको भी विशेष करके ध्यान रखिएगा, यह भी कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है? तो यह भी महाराष्ट्र में है। ये दोनों से इससे क्या निकल रही है? तो आपको कृष्णा, ध्यान रखिएगा। तो इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इसको विशेष करके दो चीजों को, महाबलेश्वरम उससे गोदावरी और कृष्णा आपको जो क्या है कि आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा ब्रह्मगिरी से। नेक्स्ट वीडियो में हम सभी देखेंगे कि इसके पूर्वी भाग के जो क्या है कि क्षेत्र है ना, उस पूर्वी भाग के क्षेत्रों में कई सारी पर्वत श्रेणियां है, उसके बारे में देखेंगे। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।